Hello friends, welcome to SZ Study. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एसएससी एग्जाम्स 2025 के बारे में, स्पेशली कैलेंडर के बारे में क्या अपडेट है, क्या नवंबर में पॉसिबल है, मतलब एक्सपेक्टेड एज एक्सपेक्टेड है कि नवंबर में आएगा, बट कितना चांस है कि नवंबर में आएगा, लास्ट ईयर के पर्सपेक्टिव से हम लोग देखेंगे। CGL, CHSL, CPO, MTS जितने भी जो मेन एग्जाम्स हैं एसएससी के, उसमें वैकेंसी एक्सपेक्टेड एज एक्सपेक्टेड कितनी वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी रहेगी, इस बारे में बात करेंगे। और हाँ, एक चीज़, तैयारी कब से स्टार्ट करें? लाइक जेन्युइनली गाइज, अगर आप एक एसएससी एस्पिरेंट हैं, एक जेन्युइन एसएससी एस्पिरेंट का ये तो सवाल ही नहीं है, है ना, कोई सवाल नहीं है। आपको पता होगा कि यार ये तैयारी कब से करें। अगर फ्रेशर हैं तो फिर भी ठीक है, बट आप रिपीटेड हैं, अब नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कब से करें, तो यार ये कोई सवाल नहीं है। फिर भी मैंने यहाँ पे मेंशन किया, मैं बताऊँगा आपको कैसे करना है, है ना, क्या करना है और कब से स्टार्ट करना है, क्या स्टार्ट करना है, किन किन चीज़ों पे फोकस करना है, ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगा इसी वीडियो में। बस शो, बट शॉर्ट में ही बताऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं आपका। ओके, अगर आप चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियोस हमारे पसंद आएंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और नए हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि हम लोग स्टार्ट किए हैं C G L S S C exams 2025 को टारगेट किए हैं और इसमें हम लोग काफ़ी चीज़ें करने वाले हैं। और एज मतलब आप देख पा रहे हैं चैनल्स पे काफ़ी कुछ वीडियोस मैंने अपलोड किया है। और इस बार एक आपके इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको बता दूं कि मैंने इस बार का यानी 2024 का जो है प्री दिया था सीजीएल का, इसमें मैंने रीजनिंग में forty five point something, forty five point five यानी दो क्वेश्चंस मेरे रीजनिंग में गलत हुए थे, एक क्वेश्चन मेरा इंग्लिश में गलत हुआ था, जो कि मैंने बताया था। इससे पहले वाले मतलब दो तीन वीडियो पहले देखेंगे तो आपको मिल जाएगा, और वो कौन सा क्वेश्चन था वो भी मैंने आपको बताया था, और रीजनिंग में भी बताया था। मैथ मेरा सिलेक्शन नहीं होने का कारण था, मैं जीएस को लेकर के बहुत ज़्यादा ये कर उसमें टाइम दे दिया और सारे क्वेश्चन लगभग गलत हो गए। सिक्सटीन जो है मैंने मेरा स्कोर जो है सिर्फ सिक्सटीन बना था, और ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया है, बट सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने आपको बता दिया, आप वीडियो चेक कर सकते हैं। ओके गाइस, आते हैं अपने मेन मुद्दे पे। 2024 का जो आ, हम एग्ज़ाम सारे हो गए, लगभग सारे हैं। आ, अभी जो है आ, क्या बोलते हैं, एमटीएस का फाइनल होने वाला है। कब तक फाइनल हो जाएगा? फोर्टीन ऑफ नवंबर को जो है आपका एमटीएस फाइनल हो जाएगा। बाकी जो मेंस एग्ज़ाम है सीएचएसएल का, जेई का, ये ऑलरेडी शेड्यूल्ड है, बट सीजीएल मेंस का जो है अभी तक कोई डेट नहीं आया है। बट ऐसा ये लग रहा था, वैसे जो 2024 का जो कैलेंडर है इसके हिसाब से सीजीएल मेंस दिसंबर एंड में, यानी दिसंबर का लास्ट वीक में हो सकता है। हो सकता नहीं, कैलेंडर में ऑफिशियली मेंशनड है, बट अभी तक कोई एग्जाम डेट नहीं आया, तो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है, ऐसा बताया जा रहा है कि हो सकता है कि जैन जनवरी 2025 का, यानी एटीन जनवरी तक, ऐसा अलग अलग चैनल्स पे अलग अलग इन्फॉर्मेशन सोर्सेज से ये पता चला कि एटीन जनवरी, बट ये ऑफिशियल नहीं है। एग्जाम डेट आपका बहुत जल्दी आ जाएगा सीजीएल मेंस का, तो फिर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हो सकता हो कि पहले कैलेंडर आ जाए, पहले कैलेंडर आ जाए 2025 के लिए, और आ, उसके बाद जो है आपका उसी कैलेंडर में 2024 का जो सीजीएल का मेंस का टायर टू का जो डेट है वो मेंशनड हो। ओके, क्योंकि आ, जो पीछे एग्जाम्स रह जाते हैं उनको कैलेंडर पे अपडेट कर दिया जाता है।
लास्ट ईयर 2024 का जो कैलेंडर है, annual calendar second of November 2023 में, यानी सेकेंड ऑफ नवंबर 2023 को ही रिलीज़ कर दिया गया था। ये आप सभी को पता है, है ना। सेकेंड ऑफ नवंबर यानी अगले साल के लिए कैलेंडर नवंबर 2023 में रिलीज़ किया था। उससे पहले भी ऐसा ही हुआ था, बट 2025 के लिए भी ऐसा ही एक्सपेक्टेड है कि नवंबर में ही आपका कैलेंडर रिलीज़ कर दिया जाएगा। ओके, कैलेंडर जो है आपका नवंबर में ही, और कब ये देखिए, हो सकता है कि फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में ही हो जाए, है ना। जैसे अभी आज सेकंड ऑफ नवंबर है तो थर्ड फोर्थ ऐसे सेवेंथ नवंबर तक पता चल, कुछ ना कुछ तो अपडेट आ ही जाएगा। वैकेंसीज की बात करें तो एज यूजुअल अगर वैकेंसीज देखें तो 8000 तो सीजीएल का आता ही है, बट इस बार सीजीएल में ही थोड़ा सा ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिलेगा आपको, क्योंकि एक नया पोस्ट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में इंक्लूड किया गया है। नया पोस्ट वो कौन सा? ऑफिस सुपरिंटेंडेंट, जो कि लेवल सिक्स का पोस्ट है। इससे पहले भी वीडियो मैंने आपको बताया था और आप सबको अभी तक इसके बारे में पता चल ही गया होगा। लेवल सिक्स का पोस्ट है, सीजीएल के थ्रू इसके इसका भरा जाएगा और इसमें फिफ्टीन थाउजेंड के अराउंड वैकेंसीज हैं और इसमें से कुछ वैकेंसीज जो ऐसे हैं जिसको प्रमोशन के थ्रू भरा जाएगा, ओके, और बाकी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू यानी आपका सीजीएल का एग्जाम के थ्रू भरा जाएगा इसको। ये समझ गए आप। बाकी सारे एग्जाम्स को मिलाते तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड प्लस तो वैकेंसी रहेगी ही, बाकी बढ़ने घटने के चांस तो है ही, कुछ बढ़ भी सकता है, हो सकता है ज़्यादा आ जाए, बट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के लिए हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं और इसके लिए इस बार ये हमारा लास्ट फाइट होगा, ऐसा सोच के प्रिपरेशन कर रहा है कि यही है और निकालना है। वैकेंसीज के बारे में बता दिया मैंने आपको, कैलेंडर के बारे में अपडेट दे दिया, सारी चीज़ें बता दिया। अब थोड़ा सा मैं आपको प्रिपरेशन के बारे में बता दे रहा हूँ, ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे वीडियोज़ आपको अच्छे लग रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों तक तो शेयर कीजिएगा, क्योंकि हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं twenty twenty five exams, SSC exams के लिए प्रिपरेशन, और सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। और आप अभी तक वीडियोज़ हमारे देख सकते हैं कि किस लेवल का हम कोशिश कर रहे हैं और डेफिनेटली बहुत अच्छा करेंगे। आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए हम आपको बता दें कि आ, मैंने शायद पहले भी बताया आपको कि मेरा मैंने सी जी एल ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का प्री दिया था, प्री का एग्ज़ाम दिया था। इससे पहले मैं क्या कर रहा था, मैं सी जी एल का तैयारी नहीं कर रहा था, मैं बी पी एस सी का तैयारी कर रहा था और इसमें भी मैंने बहुत अच्छा स्कोर किया था, बट आ, मतलब तीन चार नंबर से मेरा पीरियड रह गया, मुझे यहाँ से हटना नहीं था। मैंने स्विच कर दिया अपने आप को एसएससी की तरफ। वो क्यों किया, क्योंकि मुझे यहाँ लग रहा था कि यार अगर मैं प्री निकाल भी दे रहा हूँ तो मेंस बीपीएससी का इतना तगड़ा मेंस हो रहा है, इतना फिर इंटरव्यू एक दो साल ऐसे लग जा रहा है, होगा कि नहीं होगा, कब तक, तब तक बुढ़ा जाएंगे, ये सारी चीज़ें ओवर थिंकिंग में चले गया। फिर आया सीजीएल में, मैं कहता यार यहाँ तो सिर्फ ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, इंग्लिश मेरी ऑलरेडी अच्छी है क्योंकि मैंने ग्रेजुएशन इंग्लिश मीडियम से किया तो इंग्लिश तो मेरी ऑलरेडी ठीक ठाक है, उसी टाइम मैं लगभग क्वेश्चन कर पा रहा था, बट फिर भी मुझे इंग्लिश के लिए बहुत मेहनत कर रहा और आज तक मैं कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा, क्योंकि एसएससी का एग्ज़ाम है, इसको मजाक में नहीं ले सकते हम। और इसमें ऐसे ऐसे वर्ड आ जाते हैं जिसका आप सोच भी नहीं सकते, इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं कि यार ये क्या है, लेकिन आप अगर पढ़े हुए रहें तो ईजिली आप पचास में से पचास इंग्लिश में कर सकते हैं। इंग्लिश को ही देख के, इंग्लिश का वेटेज भी अच्छा खासा है, मैं इस पर स्विच कर गया था, हालांकि नहीं करना था लेकिन अब कर गए हैं। एक साल हमने बर्बाद कर दिया, एक साल देख लिया, एक साल में काफ़ी सारी चीज़ें हमने सीखा इस एग्ज़ाम्स को लेकर के। आगे अब हमारा ऐसा गलती नहीं होगा। मैथ्स और जीएस की वजह से मेरा सिलेक्शन इस बार नहीं हुआ है, मैंने सारी चीज़ें आपको बताया था, है ना।
ऑलरेडी बताया, इसमें भी बताया हूँ कि रीजनिंग में मेरा अच्छा खासा दो ही क्वेश्चन रीजनिंग में गलत गलत हुआ, इंग्लिश में एक ही क्वेश्चन गलत हुआ, बाकी जीएस में पूरा लेके डूब गया। शर्म की कोई बात नहीं है, जितना स्कोर है वो बताना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ सिक्सटीन मैंने स्कोर कर पाया, सिक्सटीन पॉइंट फाइव ऐसे करके, है ना। बाकी मैथ्स में चौदह पंद्रह क्वेश्चन बना सकता था बट नहीं हो पाया। ये मैं गाइस यहाँ पे रिपीट कर दे रहा हूँ, इससे इरिटेट मत होना, बार बार मैं नहीं दोहराऊंगा। मतलब अभी स्टार्ट किए हैं वीडियोस वगैरह तो इन्फॉर्मेशन के लिए बताना ज़रूरी है। ओके, तो यार ये 2025 एग्जाम्स आप भटको मत, ज़्यादा इधर उधर से ये मत करो, अपना रिसोर्सेज कलेक्ट करो, फिक्स कर लो कि ये ये करना है। आप रिपीटर हैं तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें अब तक सब कुछ समझ में आ गया होगा एग्जाम्स के बारे में। फ्रेशर हैं तो स्ट्रैटेजीज़ वगैरह अपना खुद का बनाओ, देखो अलग अलग जगह से सोर्सेज कलेक्ट करो और उसके बाद अपना फाइनल बनाओ। मैंने भी आपको बताया है, मैं अभी आगे बताते रहूँगा सारी चीज़ें। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी हमारे वीडियोस में जो भी मैं अगर कुछ गलती जाहिर सी बात हो सकती है, कुछ भी मैं मिस्टेक कर रहा हूँ या कुछ भी ये बोल रहा हूँ, तो आप मुझे सजेशन दे सकते हैं, बिल्कुल आपका वेलकम है, मैं बिल्कुल एक्सेप्ट करूँगा। मेरी जो गलती रहेगी मैं अगले वीडियो में पूरा कोशिश करूँगा कि उसको सही किया जाए। ओके गाइज, आई होप मैंने जो कुछ भी बताया आपको समझ में आ गया होगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.